सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पढ़े हैं कुछ डिरेक्ली भी बात की है तो उनके पीता जी का कहना है कि वो फिल्म इंडस्ट्री में हो रहे ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अभी आपको बताऊंगी के मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैंड किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसले लिखते हैं क्योंकि आप जब जून लिखना होता ह इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवुड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे बड़ा नार्सिस्ट है 16 दिसम अबर 2018 को DNA लिखता है कि सुषान्त ने अपनी को एक्टर का रेप किया और वो मीडू के चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्नलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मूवी माफिया के पाले हुए है यह इसको mental, emotional, psychological, lynching को journalism कहते हैं मेरे बारे मैं आज तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निकाले कि जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस journalist को confront किया आपको पता है उसी राचार senior journalist ने मेरे खिलाफ एक guild बनाई एलान किया गया कि इसकी film को bang किया ज आपको तेन हजार journalist गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी emotional lynching करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद हो गाइब हो गए मेरी film release हो गाइब हो गए तो मेरा कहने क का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा आपके गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां बजेगी और सीठियां बजेगी तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी